जानना चाहते हो कि कितना Tyre Pressure आपके MTB cycle के लिए बेस्ट रहेगा, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आपके cycle के tyre के साइड वॉल में लिखा होता है कि आप मिनिमम प्रेशर कितना रख सकते हो। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 29 PSI and maximum लिखा हुआ है 58 PSI। तो मैं 29 से लेके 58 PSI के बीच में कोई भी प्रेशर को यूज कर सकता हूं। क्योंकि ये tubeless है तो मैं 29 PSI से थोड़ा सा नीचे और जा सकता हूं, उससे नुकसान नहीं होगा। बट अगर मैं 58 PSI से ज़्यादा जाऊंगा तो ये फट सकता है एंड अगर मैं 29 PSI से बहुत ही ज़्यादा लो चलाऊंगा तो उस केस में ये tyre डैमेज हो सकता है। आप ट्यूब वाला tyre यूज़ करते हो तो आपके इसमें मिनिमम और मैक्सिमम लिखा रहेगा। मेरे केस में मिनिमम है 23, इससे नीचे चलाऊंगा तो पंक्चर होने के चांसेस होंगे और मैक्सिमम है 50, अगर 50 से ऊपर चलाऊंगा तो ट्यूब बर्स्ट हो सकता है, ये tyre भी डैमेज हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने एक बार इसको बहुत ही कम PSI में चलाया था रिकमेंडेड से, जिसके वजह से यहाँ पे कट लग गया है और ये tyre डैमेज हो गया था। इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव टिप्स के लिए।